दिल्ली परिवहन निगम के दफ्तर में आग दमकल की आठ गारियां मौके पर दिल्ली के सिविल लाइन्स इलाके में सोमवार को दिल्ली नगर निगम दफ्तर में आग लग गई सोचना पर दमकल विभाग की आठ गारियां मौके पर पहुंची है और गुझाने का काम जारी है बता दें कि पिछले साल दिसंबर महीने में दिल्ली के किरारी इलाके में कपड़ा गोदाम में भीशन आग लग गई थी जिसमें दस लोगों की जान चली गई थी आग जिस वक्त लगी उस वक्त गोदाम में कुछ लोग सो रहे थे आग की सूचना के बाद मौके पर पहुंची फायर विगेट की टीम ने काफी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया लेकिन इससे पहले दम धुटने से दस लोगों की मौत हो गई जान गवाने वाले सभी एक ही परिवार के फिर